हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं यहां अच्छी नहीं डेली में इलेक्टिक वन के सोरूम में हूँ जो के मल्टी ब्रेंड एलेक्टिक सोरूम है और आज की वीडियो में हम लोग डिटेल जानने वाले हैं या डिटेल रिवीव करने वाले हैं एक बहुत सांदार स्कूटर के जो क्लासिक लुक में आ रहा है और नए कलर में आया उसके पहले भी हमने उस मौडल के वीडियो बन में देख सकते हैं सिंगल टोन कलर में बहुत प्यारा सा कलर है यह ब्लेजिंग ब्रॉंज कलर में दिया गया है आप नौर बोल चाल में बोल सकते हैं कॉपर कलर में दिया गया है या गोल्डन कलर में भी बोल सकते हैं थोड़ा गोल्डन लुक भी आ रहा है इसका और यह मैट के स्टोरी और राइट साइट से तो राइट साइट से यह स्कूटर कुछ इस तरीके से दिखने वाली है यहाँ पर आप देख सकते हैं मौडल में 3D में लीखाएं वा मिलेगा और रियर में आते हैं तो रियर से तो बिल्कुल वाव लुक में दिया गया यहां पर देख सकते हैं बैटरी और इसका टेल सेक्षन का लाइट वगेरा बहुत इसादार डियाइन किया गया है यह क्रो में दिया गया है यहां से देखेंगे तो और आयाते हैं लेफ साइट तो लेफ साइट से स्कूटर कुछ इस तरीके से दिखने वाली है मैं थोड़ा दूर से दिखाता हूँ कंप्लेट लुक आए चलिए इसका वाकराउंड यानि कि इसका लुक डियाए देखने के बाद हम फ्रंट से स्टार्ट करते हैं तो यह अपर सेग्मेंट में देख सकते हैं यहां पर दिया गया है इसका में हेड लैंड जो कि राउंड सेप में थो प्लेट के लिए और यहां पर बैटरी का लोगो थ्रेडी में मिल रहा है ब्लैक बेस के उपर क्रोम में कुछ इस तरह के से देख सकते हैं और यह आजाता है इसका साइड इंडिकेटर इस साइड वाला मैं दिखाता हूँ यह ट्रांस्पारेंट में दिया गया है इसमें ब पावरफुल रोस्टरी मिल रही है इसमें थोड़ा यलो टाप का मिल रहा है और इस तरीव यलो लौइट मिलती है और LED होता है तो वैट मिलती है और यहां पर देख यहां पर आजाता है इसका साइड इंडिकेटर तो और राएड ओन होने के बाद इसका फ्रंट लिजाइ ऐसा मिलेगा चलिए अब नीचे आ जाते हैं तो यह आ जाता है इसका मटगार्ट जो थोड़ा क्यूट और बलकी लुक में भी दिया गया है यहां से देखिए इस तरीके से और इसी की सस्पेंसर भी अल्मोस कवर ही हो जा रहा है फ्रंट में आपको टेलिस्कोपिक सस्पेंसर मिल रहा है और इसी की साथ साथ आपको पॉनिक रिफ्लेक्टर भी दिया गया है दोनों साइट से दिया गया है और टायर की बात कर लें तो इसमें ट्यूब् रॉक्पैटर में मिल जाएगा कि ऑफ रोडिंग भी करें तो इसकीड नहीं होगा दिक्कत नहीं आएगा स्मूद सर्फेस होगा तो भी दिक्कत नहीं आएगा यहां कि आप किसी भी सर्फेस पर आराम से चल पाएंगे और ब्रेकिंग सिस्टम देखते हैं तो फ्रेंड में ह को कॉलिंग रिफलेक्टर मिल रहा है तो फ्रंट का टायर सस्पेंसर ब्रेक तो हमने देख लिया अब हम आ जाते हैं इसके राइट साइड में देखते हैं क्या कुछ मिल रहा है यहां पर देखेंगे तो यहां पर बैटरी क्रोम के उपर लिखावा मिलने वाला है देख सकते इसमें दो की दिए गे हां से उर नाफ कर सकते हैं सीट को ओपवन करने के लिए मिद्ट कर कने के से इस्ते झाल करके और यहां से कंपनी के बीमिला होता है आपको फुट मैट भी विला मिलाज से ग्रिप भी अच्छा होता है और नीचे का पैनल पूरा ही इस तरीके से दिया गया है कॉपर कलर में ही दिया गया है और यह आ जाता है प्लेन राइडर के लिए इसको आप प्रेस करेंगे देखे इस तरीके से ओपन हो जाता है लॉक करना है और यह पुरा में बाड़ी है कुछ इस तरीके से सिंगल तोन में मै एट फिनिश में दिया गया है और यह लिखा हुआ हाथ स्टोरी एक सीष्ट रिड़ी में कुछ दिया गया जिसी कि बहुत सांदार क्लासिक लुक आ रहा है रॉयल लुक आ रहा है और यह इसमें एलेडी लाइट का हाइ सेक्रिटी नंबर प्लेट तो अरहाल रहाई सेक्शन का लाइट और इसा मिलैग बार इन फेक्ट को भी ओन करके मैं दिखाता हूं तो देखे रियर स्क्षन के लाइट को मैंने आन कर दिया है यह आ जाता है शाइड इंडिकेटर और यह टेर लाइट और रियर में यहाँ पर दिया गया है स्प्रिंग टाइब सस्पेंसन यह दोनों साइड से ब्लैक करम इस लगे मिलने वाला है और रियर ब्रेक भी आपको प्रम प्रेक में ही मिलेगा और टाइर के साइज की बात कर लें तो 90 बाइंडेट टैनिज डामेटर में यह टाइर मिल रहा है स्टियर बेरेंड का टूबलस टायर अब आ जाते हैं इसके लेफ्ट साइड में तो लेफ्ट साइड का देख सकते हैं यह दिया गया है लेटर चैन दोनुई ऑप्स hack लयए है कि तो लिफ शाइड का भी देख लिया आप यहाँ आ जाते हैं लैप फ्रंड में तो यहाँ पर दिया गया हैं ग्लब इस पेस देख सकते हैं को जिस तरी वब्टलं वहीं इसमें रख सकते आराम से ओ से और यहां पर दिया गे है USB port यानि कि चलते फिरते अपने मुवाइल को आप चार्ज कर सकते हैं राइडिंग के बीच में भी चलिए टायर ब्रेक सस्पेंशन लुक डिजाइन सब कुछ देखने के बाद लाइट वगेरा अब हम इसका मोटर देखते हैं क्योंकि मोटर का अच्छा होना बहुत ही जरू लिजे 2000 वाट जो की काफी पाफुर हो जाता है इसमें आपको एक्सेलरेशन ग्रेडेबिल्टी सब कुछ काफी अच्छा मिलने वाला है चडाई पे जा रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है कि पूपू करके रुख जाए ऐसा कुछ भी नहीं होने का है इसमें आराम सल पा जाए गया है सिंगल से दिया गया है यहां से और यह कॉल्टी भी काफी अच्छी मिल रही है तो कि विंटेज स्टाइल में अच्छी स्कूटर दी गयी है इसको कर लेते हैं ओपन यह होगा यहां सब्सक्राइब देखे साउंड के साथ यहो जाता ओपन और इसमें क्या कु टूल कीट फर्सेट कीट भी देखिए अच्छा दिया गया इसमें बैग वगेर भी दिया गया है क्या हां वेरी गुड बैग भी दिया गया इस तरीके का इसमें और यह मैनूल गाइड है तो इतरा में स्पेस मिल जाता है कि कुछ बैटरी और जो की लिटियम बैटरी है यहां से आप डिटेच कर सकते हैं यहां से लॉक करने का भी दिया गया है यहां से निकाल के चार्ज करिए लगाईए इसका एक बहुत अच्छा फाइदा है अगर आप उपर के फ्लोर में है ग्राउंड फ्लोर पे चार्जिंग पॉइ और फिर से इस्टॉल कर सकते हैं इसमैं और बैटरी में मिल रही है 60 वोल्ड 52 है चलिए तो यह बैटरी देख लिया हमने हैं यह सब सामान रग देता है अंदर जो टुल केट वगेरा है इसको भी रग देते हैं और अबеро lift यहां चाहीं कई बारे होता है कि आप क्वी正 के ल चलिए करते हैं इसको बन बैटरी देखने के बाद चलिए इसको अब करते हैं और मिटर कंसल को देखते हैं क्या कुछ मिल रहा है तो देखिए अब यह होने वाला है और और होने के साथ इसका इंटरफेस कुछ इस तरह किसे ब्लैक बेस को पर ओपन हो रहा है तब यह पार्किंग मोड में है यह लॉक किया गया है तो यहां से देख सकते हैं साइड इंडिकेटर का इंडिकेशन मिल रहा है लाइट उगरे का भी मिलेगा साथ में यहां पर स्पीडोमिटर, यहां पर रोडोमिटर दिख रहा है, आप से ट्रिप चेक कर सकते हैं, यही पर आपको स्पीडोमिटर का भी मिलेगा, बैटरी कितने परसेंट आपकी चार्ज है, और रेंज कितना मिलेगा, सब कुछ यहां से इंफ्रमेशन आपको मिलेगा, प्रॉपर यह आपको मिलने वाला यहां से, यहां पर देख सकते हैं, और यहां से पार्किंग मोड को रिमूब कर सकते हैं, और यहां पर मोड दिया गया है, फर्स, सेकेंड, थर्ड, तीर मोड मिल रहा है, और साथ इसमें रिवर्स लियर भी दिया गया है, यानि कि सारे फीचर समय इसमें मिल जाते हैं, चल यह मोटर, बैटरी, लाइट, टाय, ब्रेक, सब कुछ देख लिया, अब हम देखते हैं, कि स्कूटर का कॉवेट कितना आता है, जिसका कॉवेट 105 केजी है, और इसमें हमें टॉप स्पीड मिलने वाला है, 65 किलोमेटर पर आर का, और रेंज मिलेगा 130 किलोमेटर का फुल चार्ज होने पर, और डिपेंड करेगा कि आप किस मोड में चलते हैं, यह को मोड का है, अब हम वरंटी की बात कर लें, तो पुरे तीन साल का वरंटी मिल रहा है, मोटर और बैटरी पर, कनवर्टर, चार्जर, कंचोलर पर आपको एक साल का मिलेगा, शरी लास्ट में देख लेते हैं, कि स्कूटर का प्राइस कितना आता है, उसको करते हैं, डिस्क्लोज, तो इ सबसीडी भी अवैलेबल है, यानि इस पर 15,000 का सबसीडी भी मिल जाएगा, 15,500 का, क्योंकि काफी रिजनेबल हो जाने वाला है, और यहां का कॉंटरिक डीटेल आपको डैस्ट्रूशन में मिलेगा, फिर मलते हैं, थैंक्स, बबाई